नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी खबरें होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी खबरें। आज के समाचार पत्रों में जो सबसे ज़्यादा खबरें हैं वो हैं एल ग्रेड भर्ती परिणाम को लेकर के। बहुत सारे समाचार पत्रों में अलग अलग तरीके से इस परिणाम के बारे में खबरें छपी हुई हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें और जिन्होंने पहले से ही सब्सक्राइब कर लिया है वे लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे एलटी ग्रेड परिणाम को लेकर के। अब इसके बारे में लोक सेवा आयोग पर भारी दबाव है, क्योंकि इसमें अभ्यर्थियों को मीडिया का काफ़ी सपोर्ट मिल रहा है। बहुत सारे समाचार पत्रों पर रोज इस परिणाम की अनियमितता के बारे में सूचनाएं प्रकाशित हो रही हैं और लिखा है कि लोक सेवा आयोग विधिक अड़चन को कहकर के परिणाम जारी नहीं कर रहा है। और काफ़ी दिन पहले ये परीक्षा हुई थी, लगभग सात आठ महीने पहले ये परीक्षा हो गई थी, इसका परिणाम क्यों जारी नहीं हुआ है। इसमें लिखा है, इसमें लिखा इसमें लिखा है विवाद से बचेगी तो चुनाव से प्रभावित होगी एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का परिणाम लिखित परीक्षा के सात माह के बाद भी अधर में होने से इसके संभावित चयनितों व भर्तियाँ तेजी से करने की सरकारी मंशा पर विपरीत असर पड़ रहा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की मंशा है कि परिणाम कहीं से विवादित न हो, इसलिए इसे जारी करने में हड़बड़ी करना ठीक नहीं है। दोस्तों, इसमें यह बात है कि लोक सेवा आयोग काफ़ी दुविधा में है कि इसकी आंसर की जारी की जाए या ना जारी की जाए। अगर बिना आंसर की के परिणाम जारी किया जाता है तो कहीं कोई आ, मामला कोर्ट में न चला जाए और इसके बारे में बहुत जल्दी निर्णय लिया जाएगा और उसके बाद परिणाम जारी किए जाएँगे। और ऐसी चर्चा है कि मार्च के महीने में परिणाम जारी किए जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा है कि सबसे बड़े विषय सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट स्वतंत्र रूप से और इसके बाद कम अभ्यर्थियों वाले दो से तीन विषयों के परिणाम एक साथ देने की तैयारी है। तो ये जो परिणाम है ये मार्च के महीने में ये आ सकते हैं। लेकिन ये भी लिखा हुआ है कि चूंकि आचार संहिता लागू हो जाएगी इसलिए नियुक्ति हो सकता है इन अभ्यर्थियों की ना हो पाए। और इसी रिजल्ट को लेकर के और भी समाचार पत्रों में देखिए ये सूचनाएं लिखी हुई है। लिखा है परिणाम तो दूर, उत्तर कुंजी भी जारी नहीं की है। लिखा है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का परिणाम कब जारी करेगा, इस पर उहापोह की स्थिति बनी हुई है। आयोग के प्रतिनिधियों ने विधिक अड़चन की बात कहकर पल्ला झाड़ लिया। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग इसको सब्सक्राइब कर लें। जिन मित्रों ने पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है इस चैनल को, वे लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। तो इसमें जो यही बात लिखी है कि अभी तक लोक सेवा आयोग ने इस परिणाम को जारी क्यों नहीं किया है। तो ठीक है दोस्तों, फिर भी अब लोक सेवा आयोग में इसका दबाव बढ़ रहा है, विद्यार्थी धरना प्रदर्शन इत्यादि भी कर रहे हैं, मीडिया का सपोर्ट भी मिल रहा है और हो सकता है कि अब इसका जो परिणाम है वो पंद्रह मार्च के बाद आ सकता है। इसके बाद में जो अगली सूचना है, केंद्रीय बलों बलों में दरोगा भर्ती परीक्षा बारह मार्च से। कर्मचारी चयन आयोग की ओर से दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर, केंद्रीय पुलिस व सीआईएसएफ में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर भर्ती की लिखित परीक्षा 12 मार्च से होगी। 12 मार्च से होगी। तो ये परीक्षा की डेट आ गई है, ये 12 मार्च से होगी और इसमें लिखा है कि इसमें शामिल हो रहे अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र मंगलवार को वेबसाइट पर जारी कर दिए जाएंगे। एसएससी मध्य क्षेत्र के अंतर्गत यूपी और बिहार के जिलों में इस परीक्षा के लिए करीब पौने दो लाख अभ्यर्थी पंजीकृत किए गए हैं। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो क्षेत्रीय युवा कल्याण अधिकारी भर्ती में शारीरिक परीक्षा का कट ऑफ जारी। तो अभी परसों इसका परिणाम आया था और उसकी कट ऑफ भी जारी कर दी गई है। अभ्यर्थी देख सकते हैं कि इसकी जो है मिनिमम कट ऑफ कितनी गई थी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि सामान्य वर्ग के लिए जो दो सौ सत्तासी गई थी, ओबीसी का दो सौ सतहत्तर गया था, एससी का 245 गया था। लगभग इतनी ही कट ऑफ मैंने भी आप लोगों को अपने वीडियो में बताई थी। इसको आप लोग इस तरीके से देख सकते हैं और इस कट ऑफ से आप लोग वीडियो की जो परीक्षा हुई है उसकी कट ऑफ का अंदाज़ा भी लगा सकते हैं कि निगेटिव मार्किंग से कितना प्रभाव पड़ता है। क्योंकि 50% की निगेटिव मार्किंग थी जो कि बहुत ही ज़्यादा होती है, और तो उस हिसाब से ये कट ऑफ है। तो अब जो अगला परिणाम है यूपी ट्रिपल एस सी से, वो है वीडियो का। वीडियो का परिणाम आपको अगले हफ्ते मिल जाएगा। ऐसी सूचना मिल रही है, मैंने जो पता किया है, मुझे जो जानकारी मिली है कि यूपी ट्रिपल एस सी जो अगला परिणाम देने जा रहा है वो है ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और पर्यवेक्षक का। और जितने भी पेंडिंग रिजल्ट थे यूपी ट्रिपल एस सी के सभी ये 10 मार्च तक आने की उम्मीद है। और इसमें लिखा है कि अब ये जो अगली सूचना है वो है अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती वाली। जिन जो अभ्यर्थी पास हुए हैं उन्होंने अपनी नियुक्ति के लिए प्रदर्शन किया है। लिखा है नियुक्ति पत्र की मांग को लेकर के सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने मंगलवार को निशातगंज स्थित बेसिक शिक्षा निदेशालय पर प्रदर्शन किया। ये वो अभ्यर्थी हैं जो पहले तो मूल्यांकन में फेल कर दिए गए थे, लेकिन न्यायालय के पुनर्मूल्यांकन के निर्देश के बाद उत्तीर्ण घोषित कर दिए गए। अभ्यर्थियों का आरोप है कि उत्तीर्ण होने के बाद भी विभाग उनको नियुक्ति पत्र देने में आनाकानी कर रहा है और ये अभ्यर्थी लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। और तो इसके बाद तो और कुछ खबरें हैं नहीं हैं प्रमुख। और एक खबर है करंट अफेयर की, आप लोग आजकल रोज ही देख रहे होंगे कि जो भारत ने कार्रवाई की है आतंकवादियों के शिविर में पाकिस्तान को, इसकी आप लोग डेट याद रखिए, डेट किसी भी परीक्षा में पूछी जा सकती है। 26 फरवरी को सुबह लगभग पौने चार बजे भारत ने पाकिस्तान में जो आतंकवादी ठिकाने थे उन पर हमला किया, उनको नष्ट किया है। और तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट। और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आते हैं या इस तरीके की सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक करें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।